Hello everyone, welcome back to GNB HONS CLASSES। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे dna fingerprinting के बारे में। सबसे पहले देखिए कि पिछले ज़माने में या तो आपने अभी भी जब भी फॉर्म फिलअप कर रहे होंगे आपने थंब इम्प्रेशन डालते हो। थंब इम्प्रेशन जो होता है यानी कि जो अंगूठा है ना, यहाँ उनकी जो पैटर्न होता है, कॉइलिंग पैटर्न जो है, एक हर एक इंसान की यूनिक होता है। लेकिन थंब इम्प्रेशन को हम चाहेंगे तो चेंज कर सकते हैं प्लास्टिक सर्जरी करके। यदि आप चाहते हो कि बिल गेट की थंब इम्प्रेशन करने के लिए, तो आप क्या करोगे, उनकी पैटर्न लाओगे और प्लास्टिक सर्जरी के दौरान इस तरीके से कर सकते हो। लेकिन थंब इम्प्रेशंस के अलावा और एक चीज़ें होता है जो कि हर एक इंसान की यूनिक होता है, that is the DNA sequencing. DNA कुछ ऐसा हिस्सा होता है डीएनए के अंदर जो कि पर्सन टू पर्सन वैरी करेगा, ठीक है। अच्छा, कुछ चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ कि dna fingerprinting एक यूनिक टेक्निक होता है जहाँ पर हम हर एक इंडिविजुअल को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, यानी कि डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, ये, ये वही पर्सन है, ये वही पर्सन है फ्रॉम देयर डीएनए लेवल। उस, उस प्रोसेस को इन्वेंट किए थे सर एलेक्स जेफ्री ने लेस्टर यूनिवर्सिटी के दौरान। तो अब हम देखेंगे, बात करेंगे उनके प्रिंसिपल्स क्या होता है, कौन सी बेसिस पे उन्होंने, अ, मतलब कि बात हो रहा है। जैसे कि देखिए, हर एक इंसान की जो डीएनए होता है, डीएनए की ninety nine percentage, ninety nine point nine percentage हिस्सा जो होता है इक्वल होता है। क्यों? क्योंकि देखिए, आप ह्यूमन हो, मैं भी ह्यूमन हूँ, जितने ह्यूमन आप देख रहे हो सभी लोगों का इंसुलिन बनाने वाले जीन वही है। इसलिए तो आप जैसे बोलते हैं ना, सिकल सेल एनीमिया इस जीन में म्यूटेशन होने की वजह से हो रहा है, या तो हेमोफीलिया, समझ रहे हो ना। तो इसलिए बहुत सारे जीन, मतलब कि ninety nine percent, nine percent gene जो होता है वो इक्वल होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम सब ह्यूमन होता है। लेकिन और पॉइंट सिर्फ 0.1% डीएनए जो होता है वो यूनिक होता है, ये पर्सन टू पर्सन वैरी करेगा, ठीक है। हमको वही यूनिकनेस को ढूंढना है। जैसे हम बात करेंगे ह्यूमन के अंदर क्या है ना, 29 मतलब कि 99% कुछ ऐसा डीएनए में कुछ ऐसा हिस्सा होता है जो जिसको हम कोडिंग पार्ट कहते हैं। कोडिंग का मतलब होता है कि डीएनए से आरएनए बनेगा, आरएनए से प्रोटीन बनेगा, उसको हम कोडिंग पार्ट कहते हैं। और कुछ डीएनए ऐसे होता है जो कि हम उसको नॉन कोडिंग या जंक डीएनए कहते हैं, जहां से प्रोटीन नहीं बनता है। तो वही यूनिकनेस कहाँ पे प्रेजेंट होता है, वही नॉन कोडिंग हिस्सा में प्रेजेंट होता है, ठीक है। अच्छा, तो अब हम देखेंगे वही यूनिकनेस की सीक्वेंसेस की यदि हम बात करेंगे, ये पर्सन टू पर्सन क्या करेगा, वो सीक्वेंसेस भी वैरी करेगा। जैसे कि मान लीजिए, अ, मेरी अंदर मेरे के जो क्रोमोसोम नंबर 1 है वहाँ पर एटी जी सी, एटी जी सी तीन टाइम, थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है। मान लीजिए आपके अंदर 5 टाइम्स रिपीट हो रहा है। मान लीजिए और एक बच्चा है चिंटू है, उस, उसके अंदर 10 टाइम्स रिपीट हो रहा है, समझ रहे हो ना। वही एटी जी सी, एटी जी सी है, मेरे अंदर 3 टाइम्स है और दुनिया के कोई भी बंदे के अंदर 3 टाइम्स आपको देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ मेरे अंदर 4 टाइम हो सकता है, 5 टाइम, 2 टाइम्स हो सकता है, ठीक है ना, लेकिन, अ, 3 टाइम्स कभी भी नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, एक तो चीज़ है मेरे अंदर एटी जी सी रिपीट हो रहा है, मान लीजिए किसी दूसरे बंदे के अंदर जी जी सी रिपीट हो रहा है और किसी के अंदर एस सी रिपीट हो रहा है, ठीक है ना, एस सी एस सी रिपीट हो रहा है।
तो इसी तरीके से उस रिपीटेड सीक्वेंसेस को हम बोलते हैं V N T R. Variable मतलब कि ये चेंज करता है, वेरी करता है, पर्सन टू पर्सन अलग अलग होता है। नंबर टैंडम रिपीट्स, नंबर में वेरी करेगा, जैसे मेरे अंदर थ्री टाइम्स हो रहा है, किसी के अंदर फाइव टाइम्स, आपके अंदर फाइव टाइम्स है, किसी के अंदर टेन टाइम्स है। नंबर और टैंडम, मेरे अंदर एटीजीसी रिपीट हो रहा है, किसी के अंदर जीजीसी रिपीट हो रहा है, किसी के अंदर एस रिपीट हो रहा है, तो टैंडम रिपीट, तो उसको हम बोलते हैं V N T R S. I hope आपको क्लियर होगा कि हम कौन सी चीज़ें की बात कर रहे हैं। और एक चीज़ के बारे में देखिए, जो डीएनए होता है, ठीक है, अच्छा डीएनए जो होता है स्पेसिफिकली यदि आपने कंप्लीट डीएनए हर एक इंसान की पूरा का पूरा और सारे डीएनए को आपको सीक्वेंसिंग करना है, जितने लोगों को आप सस्पेक्ट करो करोगे, तो इसलिए ये क्या है, एक तो पहला चीज़ तो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, दूसरा चीज़ है एक्सपेंसिव है, मतलब कि खर्चा भी बहुत लगेगा। और कोई भी चीज़ें जो होता है वो अफोर्डेबल होना चाहिए, अफोर्डेबल होगा तो सारे लोग उसको यूज़ कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि जिसके पास पैसा है वही यूज़ करेगा तभी वो चीज़ें काम की बात नहीं है, चीज़ें पहले अफोर्डेबल भी होना चाहिए। तो इसलिए पूरा का पूरा डीएनए को हम सीक्वेंसिंग ना करके यदि वही यूनिक सीक्वेंसिंग को हम यूनिक चीज़ों को यदि हम क्या करेंगे, आइसोलेट करेंगे और वहीं से हमको पता लगा सकता है कि हम ये हुए और वही है, समझ रहे हो ना। तो वही चीज़ें के ऊपर हम बात करते हैं। तो उनके प्रिंसिपल्स क्या होता है देखिए, DNA fingerprinting use highly variable repeats, जो वी एन टी आर एस की हमने बात किए थे, वेरिएबल रिपीट सीक्वेंसेस, जिसको हम कहते हैं V N T R S. We compare the genetic makeup of two individuals, वही यूनिकनेस जो होता है हर एक इंसान की यूनिक होता है, तो इसलिए वहाँ से हम दो इंडिविजुअल के बीच में डिफरेंसेस पता लगा सकते हैं, ठीक है। अच्छा, तो 99% ऑफ जो DNA is same in all human, only 0.1% are different. This differences found in the non coding part. जैसे मैंने आपको बात की थी, डीएनए में दो पार्ट्स होता है, एक कोडिंग पार्ट होता है जिसमें प्रोटीन बनता है और नॉन कोडिंग पार्ट जो होता है जहाँ पर प्रोटीन नहीं बनता है। तो और डिफरेंसेस वाला पार्ट कहाँ पे आपको दिखने वाला, नॉन कोडिंग पार्ट में आपको देखने को मिलेगा। This non coding part the sequences is repeated, वहीं पर सीक्वेंसेस रिपीट हो रहा है और वही रिपीटेड सीक्वेंसेस को हम बोलते हैं पॉलीमॉर्फिज्म। हम क्या बोलते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म। पॉली का मतलब क्या है, मेनी, मॉर्फिज्म का मतलब है कि स्ट्रक्चर डिफरेंसेस, मतलब कि जो सीक्वेंसेस है वो डिफरेंसेस रहता है, डिफरेंट रहता है, पर्सन टू पर्सन डिफरेंट रहता है, इसलिए हम उसको पॉलीमॉर्फिज्म्स कहते हैं, ठीक है। अच्छा, तो अब हम बात करेंगे, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी थी कि एक पर्सन के अंदर एटीजीसी रिपीट हो रहा है और उनके अंदर थ्री टाइम्स रिपीट हो रहा है, कोई पर्सन के अंदर टेन टाइम्स, किसी के अंदर उनके अंदर एटीजीसी रिपीट हो रहा है, किसी के अंदर जीसी रिपीट हो रहा है, किसी के अंदर एससी रिपीट हो रहा है, तो इसलिए उसको हम ऐसे कहते हैं। अब बात आता है उनके प्रोसीजर के बारे में, थोड़ा उनके प्रोसीजर के बारे में हम समझ लेंगे कि कैसे किया जाता है, उसके बाद हम उसकी एप्लीकेशंस देखेंगे, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले हम देखिए जो रिपीटेड सीक्वेंसेस आप देख रहे हो उसको हम कैसे निकालेंगे, ठीक है। अच्छा, तो बेसिकली क्या होता है वही रिपीटेड सीक्वेंसेस को निकालने के लिए, क्यों-, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि पूरा डीएनए को सीक्वेंसिंग करना थोड़ा मतलब कि टीडियस पाथ होता है, टाइम कंज्यूमिंग एंड एक्सपेंसिव होता है, इसलिए हमको उसको निकालना है। यदि हम सेंट्रीफ्यूज करेंगे, डेंसिटी जो डीएनए सैंपल्स होता है ना, सैंपल से हमने जो डीएनए निकालेंगे, यदि हम उसको डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशंस करेंगे, सेंट्रीफ्यूगेशंस एक प्रोसेस है, मतलब कि एक टेक्निकल प्रोसेस होता है जहाँ पर टेस्ट ट्यूब्स के अंदर आप, टेस्ट ट्यूब्स है उसके अंदर आपने सैंपल डालोगे, सैंपल डालने के बाद उसको रोटेट करोगे, जैसे घी निकाला जाता है ना, जो आपने देखे होंगे मक्खन वहाँ से, तो इसी तरीके से आप उसको इतने बार रोटेट करोगे तो आपको दो चीज़ मिलेगा, एक तो रिटेंडेंट और एक सुपरनेटेंट मिलेगा। उसको यदि आपने दिखोगे तो आपको यहाँ पर दो पीक ऐसे मिलेगा, एक बड़ा सा पीक मिलेगा और एक छोटा सा पीक मिलेगा। जो बड़ा सा पीक मिल रहा है उसको हम बल्की, बल्की पीक कहेंगे और जो छोटा सा मिल रहा है उसको हम सैटेलाइट पीक कहेंगे, ठीक है। बल्कि का मतलब जैसे मैंने बताई थी ना, 99.9% जो होता है हर एक इंसान की यूनिक होता है, तो यानी कि ये सिमिलर डीएनए के हिस्सा होता है। जो छोटा सा पिक मिल रहा है वही आपका होता है सैटेलाइट। सैटेलाइट डीएनए का मतलब क्या होता है, डीएनए हैविंग द डिफरेंट, मतलब कि हर एक इंसान की जो यूनिकनेस होता है, यानी कि पॉलीमॉर्फिक डीएनए जो होता है, हर एक इंसान की जो यूनिकनेस होता है वही आपको स्मॉल पिक के अंदर देखने को मिलेगा। तो इस वाला हिस्सा को हम फोकस करेंगे, समझ में आ रहा है ना, क्योंकि यूनिकनेस वहीं पे प्रेजेंट होता है। जो सैटेलाइट्स डीएनए होता है वो दो तरीके के होता है, एक मिनी सैटेलाइट होता है और एक माइक्रो सैटेलाइट्स होता है, ठीक है। तो हम थोड़ा बात कर लेंगे mini satellite and micro satellite के बारे में। मिनी का मतलब क्या है, छोटा है, ठीक है। तो मिनी एंड मिनी से और यदि छोटा होगा तो हम उसको माइक्रो कहेंगे। तो यहाँ पे जो रिपीटेड सीक्वेंसेस वन से माइक्रो सैटेलाइट में अंदर रिपीटेड सीक्वेंसेस वन से नाइन के बीच में प्रेजेंट रहेगा और मिनी सैटेलाइट से टेन से हंड्रेड बेस पेयर तक आपका रिपीटेड सीक्वेंसेस मिल सकता है। ये थोड़ा वन से नाइन है, ऑब्वियसली शॉर्ट है, तो यहाँ पर थोड़ा लॉन्ग है, तो ये रेटी रिच रीजन होता है, ये जीसी रिच रीजन होता है। यहाँ पर जो मिनी सैटेलाइट के अंदर हम यूज़ करते हैं short segments repeats, short tandem repeats होता है, उसको हम यूज़ करते हैं। तो एंड मिनी सैटेलाइट्स में अपने वी एन टी आर एस आपको देखने को मिलेगा, वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट्स आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन आता है कि dna fingerprinting में आप कौन सी सैटेलाइट यूज़ करते हो, मिनी सैटेलाइट या माइक्रो सैटेलाइट आप यूज़ करते हो, तो आपके आंसर रहेगा mini satellite. And DNA profiling के लिए हम माइक्रो सैटेलाइट यूज़ करते हैं। मैं बाद में आपको बताऊंगी dna fingerprinting क्या होता है एंड प्रोफाइलिंग क्या होता है। थोड़ी सी छोटी सी डिफरेंसेस है, उतना ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं है। अब हम फोकस करेंगे dna fingerprinting के ऊपर, ठीक है। आपको क्लियर हो गया कि हमको कौन सी चीज़ें को फोकस करना है, हमको सिर्फ रिपीटेड सीक्वेंसेस को फोकस करना है और वही रिपीटेड सीक्वेंसेस नॉन कोडिंग हिस्सा पे होता है, उसको हमने कैसे निकाला, हमने सेंट्रीफ्यूज किया, जो छोट जो लेस पीक आ रहा था उसमें हमने उसको निकाल रहे हैं, ठीक है, और हमको मिनी सैटेलाइट चाहिए। अब हम बात करेंगे उनकी एप्लीकेशंस के ऊपर, ठीक है ना, मतलब कि क्यों हम dna fingerprinting यूज़ करते हैं। आपने बचपन में सोनी टीवी पे एक सीरियल आया करता था, शायद आपने देखे होंगे, हम लोग के टाइम पे चल रहा था, वो सीआईडी करके एक था। तो मान लीजिए कहीं पे डेथ हुआ है, ठीक है ना, मतलब कि मर्डर हुआ है, तो बेसिकली ये forensic dna fingerprinting जो होता है forensic science में हम यूज़ करते हैं। मान लीजिए मर्डर हुआ है, रेप हुआ है, या तो कोई पेरेंटल डिस्प्यूट्स है, मतलब कि कोई बच्चा बोल रहा है कि ये मेरा पापा है और मुझे समझ रहे ना, और वही बोल रहा है ये मेरा बेटा बेटी है, तो इस तरीके से इशू के अंदर हमने उसको यूज़ किया है। तो मर्डर केस की हम बात करेंगे, ठीक है। मान लीजिए कहीं पे मर्डर हुआ है तो वहीं पे आ गए पोल, मतलब कि सीबीआई आ गए, समझ रहे हो ना। तो जिस प्लेस में मर्डर हुआ है वहाँ पर आपको डेड बॉडी मिलेगा, एक तो है ये डेड बॉडी मिलेगा क्योंकि मर्डर हुआ है। उसके अलावा इस एरिया में आपको सैंपल मिलेगा, ठीक है। अच्छा, तो मान लीजिए सैंपल कुछ भी हो सकता है, सैंपल एक कुछ हेयर फॉलिकल हो सकता है, ऐसा क्योंकि मर्डर हुआ है ना, मर्डर के टाइम पे क्या होगा, ऐसा नहीं तो कोई आके बैठ जाएगा हम मुझे मार डालो, ऐसा तो नहीं बोलेगा। तो उसके बीच में कुछ तो मतलब कि होगा, तो उस टाइम पे मान लीजिए इस तरीके से हेयर फॉलिकल हो सकता है, या तो कोई मर्डर किया है, सिगारेट बर्ड उसके अंदर है, सिगारेट बर्ड के अंदर उनकी सलाइवा कुछ सलाइवा की कुछ हिस्सा है, तो वहाँ से भी हो सकता है, ठीक है, कुछ भी चीज़ें, या ब्लड की ड्रॉप हो सकता है मैक्सिमम, ठीक है ना। मान लीजिए आपको यहाँ पे जो ब्लड मिल रहा है, ब्लड है या हेयर फॉलिकल है, ठीक है, मान लीजिए जितने आपको सैंपल मिल रहा है, या तो आपको ब्लड आपने लिया है या तो हेयर फॉलिकल, तो ये जो सैंपल है उनमें से दो पॉसिबिलिटी है। एक तो पॉसिबिलिटी है डेड बॉडी का ये सैंपल हो सकता है, समझ रहे हो ना, क्योंकि ऐसा नहीं कि सिर्फ जो मर्डर किया है उनकी हेयर वहीं पे मतलब कि आएगा और जो जो मर्डर किया है उनका नहीं आएगा, जो मर्डर हुआ है उनका भी आ सकता है। तो डेड बॉडी का एक हो सकता है और एक मर्ड मतलब कि मर्डरर की हो सकता है, ठीक है ना। अच्छा, तो अब हम क्या करेंगे, इस सैंपल को आइसोलेट करेंगे। आइसोलेट करने के बाद हम उसकी बैंडिंग पैटर्न मैच करेंगे और डेड बॉडी की बैंडिंग पैटर्न के साथ यदि आपने दो बैंडिंग पैटर्न आपने आइसोलेट किया, ठीक है, अच्छा, तो इस बैंडिंग पैटर्न डेड बॉडी के साथ मैच कर रहा है, तो इसके साथ हमारा कोई लेना देना नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो सैंपल हमने निकाला था, इस सैंपल से इस वाला हिस्सा जो होता है ये डेड बॉडी का होता है, तो इसलिए उसके साथ लेना देना नहीं है, हमारे काम की बात वहीं पे होता है। यहाँ पे जो होता है ये आपकी मर्डरर है, मर्डरर हो सकता है, नहीं तो मर्डर होने के टाइम पे वो अवेलेबल था, क्योंकि वहाँ से भी आप इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो कि कौन सी मर्डर किया है, ठीक है ना। अच्छा, ठीक है, क्लियर हुआ आपको। ये ये आपने पहले उसको एलिमिनेट कर लोगे। सेकंड बात आता है आपको, आपके पास अभी ये बैंडिंग पैटर्न की ये सैंपल है, ठीक है, आपने उसको निकाला है। उसके बाद आप क्या करोगे, सस्पेक्ट करोगे। सस्पेक्ट का मतलब है कि अभी उन्होंने मर्डरर नहीं है, आप सोच रहे हैं कि ये तीन आदमी मर्डर कर सकते हैं। आप उनके रिलेटिव्स के साथ बात करोगे, उनके फोन कॉल को ट्रैकिंग करोगे, किसके साथ उनका दुश्मनी था प्रीवियसली, ऐसे करके मान लीजिए आपने इस तरीके से तीन पर्सन्स को क्या क्या आपने सस्पेक्ट किया, याद रखिए सस्पेक्ट आप उसको कर रहे हो, अभी वो मर्डरर नहीं है। सस्पेक्ट करने के बाद उस दिन लोगों अपने लाओगे, लाने के बाद उनसे सैंपल निकालोगे, है ना, उनकी क्रोमोजोम नंबर मान लीजिए उनके अंदर कुछ ऐसे बैंडिंग, पर्सन वन के कुछ ऐसे बैंडिंग मिल रहा है, यहाँ पे एक बैंडिंग, यहाँ पे पर्सन टू पे यहाँ पे बैंडिंग मिल रहा है, यहाँ पे बैंडिंग मिल रहा है, पर्सन थ्री पे यहाँ पे, पर्सन थ्री पे दो बैंडिंग, इस तरीके से मिल रहा है, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे मैचिंग किसके साथ हो रहा है, पर्सन टू के साथ हो रहा है, तो इसका मतलब है कि पर्सन टू जो है वही मर्डरर है। आए ना बात समझ में? तो इसलिए हम ऐसे कर सकते हैं, पेरेंटल डिस्प्यूट की भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या करेंगे, यहाँ से हम पता लगा सकते हैं कि जिस सैंपल मिला था और आपकी सैंपल हमने जिसको सस्पेक्ट किए थे वो दोनों के सैंपल मैच हो रहा है, इसका मतलब है कि आपने मर्डर किया है या तो मर्डर होने के टाइम पे आप अवेलेबल थे, ठीक है ना, वहाँ से पता लग जाएगा। तो अब हम बात करेंगे उनकी प्रोसीजर के बारे में, ठीक है। स्टेप्स देखिए dna fingerprinting के, आपको ऐसे लिखना है। स्टेप वन में हमको क्या करना है, सैंपल कलेक्शन करना है। सैंपल आप कैसे कर लो, सैंपल क्या हो सकता है, हेयर फॉलिकल हो सकता है, सलाइवा सिगरेट्स में हो सकता है, ब्लड हो सकता है। उसमें उसमें आपको क्या करना है, डीएनए को निकालना है, ठीक है ना। अच्छा, तो cut the sample DNA by the restriction endonuclease. तो हमको क्या करना है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस यूज करके इस सैंपल को मतलब कि छोटे छोटे फ्रैगमेंट को उसको करना है, ठीक है ना। अपने आपको जो डीएनए मिला है, ठीक है ना, अपने यहाँ पे मिला है, तो आपने रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस यूज करोगे तो आपको ये मिल जाएगा। तो उसके बाद आपको क्या करना है, उसको अगैरो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में रन करवाना है। क्यों? क्योंकि आपको बैंडिंग पैटर्न दिखना है ना, तो इसलिए रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कट करोगे। अगर वो जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है देखिए, तो स्पेसिफिकली आपने हम क्या करते हैं, जब भी कोई जो मॉलिक्यूल्स होता है, डीएनए हो सकता है, आरएनए हो सकता है, यदि हम उसको चाहते हैं कि कुछ उनको सॉर्टिंग करने के लिए, यानी कि छोटा सा फ्रेगमेंट आगे रहेगा और उनकी बैंडिंग पैटर्न को हम देखने के लिए चाहते हैं, तो हम एक मीडियम में उसको रन करवाएंगे, ठीक है। मीडियम में रन करें करने के लिए, जैसे मतलब कि रेलगाड़ी चलने के लिए रेलवे ट्रैक की ज़रूरत होता है, कार जाने के लिए रोड की ज़रूरत होता है, तो इसलिए आप तो ऐसे वैक्यूम में उसको सेपरेट नहीं करोगे ना, तो इसलिए उसको एक मीडियम की ज़रूरत होता है और वही मीडियम होता है आपकी अगारो जेल, जो रेड अलगी से आपको मिला है, अगारो जेल से, जेल एक सेमी सॉलिड सब्सटेंसेस होता है, उसमें आप क्या करोगे, वही डीएनए फ्रैगमेंट को रन करवाओगे, छोटा सा फ्रैगमेंट नीचे रहेंगे, बड़े बड़े फ्रैगमेंट ऊपर रह जाएंगे, तो आपको इस तरीके से पैटर्न मिलेगा। तो जेल मिलने के बाद आपको क्या करना है, जेल से चीज़ों को नायलॉन मेम्ब्रेन के अंदर ट्रांसफ़र करवाना है। हमने डीएनए के लिए साउदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक अपने चैनल पर वीडियो अवेलेबल है, उसको कैसे किया जाता है आप देखोगे। तो उसके बाद हमारा जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के बाद हम क्या करेंगे, साउदर्न ब्लॉटिंग, यानी कि मेम्ब्रेन को वो डीएनए बैंडिंग को ट्रांसफ़र करना है।
उसके बाद हम क्या करेंगे, हमको माइक्रो सैटेलाइट और मिनी सैटेलाइट्स के बारे में पता है, तो हम उसमें क्या कर सकते हैं, वहाँ पर हाइब्रिडाइज कर सकते हैं प्रोब के साथ। जब हम प्रोब के साथ हाइब्रिडाइज करेंगे तो हमको बैंडिंग पैटर्न नजर आएगा। तो यानी कि इस बैंडिंग पैटर्न, यहाँ पे बैंड डीएनए है, यहाँ पे बैंड डीएनए है, तो कैसे नजर आएगा, जो हमने प्रोब बनाया है। प्रोब क्या होता है, छोटा सा डीएनए ऑलिगोन्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस होता है, उसमें कुछ रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस हम डाल देंगे, तो जब भी प्रोब जाके उसमें बाइंड करेगा, हमको ऑटोरेडियोग्राफी के अंदर हम जब देखेंगे हमको फ्लोरिश होते हुए नजर आएगा। समझ में आ रहा है? तो अच्छा, तो यहाँ पे देखिए अकॉर्डिंग टू the size तो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हो जाएगा। Once the DNA had been sorted, मतलब कि जैसे अरेंज हो जाएगा, छोटा वाला आगे रहेगा, उससे बड़ा वाला उससे पीछे रहेगा, ठीक है ना। तो the robust piece in the nylon membrane. उसके बाद नेक्स्ट स्टेप होता है हम उसको मेम्ब्रेन को ट्रांसफर करेंगे। Mini satellites that's is the probe, मतलब कि अभी हमने मिनी सैटेलाइट्स जो हमारे पास जो नॉलेज है कि मिनी सैटेलाइट्स होते हैं उनके अकॉर्डिंग हम प्रोब बनाएंगे, डिजाइन करेंगे, वो जाके अटैच हो जाएगा और उसके बाद हमने ऑटोरेडियोग्राफी या तो एक्सरे फिल्म के अंदर उस चीज़ों को देख सकते हैं। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, जो जैसे हमने सस्पेक्ट किए थे जिस बंदा का, उनका बैंडिंग पैटर्न हम निकाल लेंगे सब, और पहले से जिस सैंपल मिला था उसका बैंडिंग पैटर्न हमको पता था, उसके बाद हम क्या करेंगे उसको मैच कर लेंगे। समझ में आ रहा है? तो अच्छा, जैसे इसको बारे में भी देखिए, जैसे यहाँ पे थोड़ा मान लीजिए ये पर्सन वन है, पर्सन टू, पर्सन थ्री मैंने दे लिए थे, उनके क्रोमोजोम, तीनों लोगों का क्रोमोजोम नंबर वन को हम स्टडी कर रहे हैं। किसी भी क्रोमोजोम आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मान लीजिए उनकी हर एक इंसान की हमारे जो क्रोमोजोम होता है जोड़ा में होता है, ट्वेंटी थ्री पेयर ऑफ क्रोमोजोम, आधा हमारा फादर से आया है, आधा हमारा मदर से आया है। तो मान लीजिए क्रोमोजोम नंबर वन का एक क्रोमोजोम के अंदर थ्री रिपीट, थ्री रिपीट है और उस क्रोम, इस क्रोमोजोम के अंदर फोर रिपीट, इस बंदा का फाइव रिपीट है, सिक्स रिपीट है, इस बंदा का टू रिपीट है, सेवन रिपीट है। तो इस बंदा का मतलब कि इस तरीके से जब आप करोगे तो आपको कुछ बैंडिंग पैटर्न नजर आएगा। पर्सन वन के लिए ऐसे आएगा, पर्सन टू के लिए ऐसे आएगा, पर्सन थ्री के लिए ऐसे आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आएगा। क्रोमोजोम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस में कट करोगे, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करोगे तो उसके साथ मैच करवा दोगे तो आपका हो गया, ठीक है। अच्छा, पेरेंटल डिस्प्यूट के बाद जब जब हम बात करेंगे, देखिए तो ये मान लीजिए मदर है, ये चाइल्ड है, और इन दोनों की मतलब कि ये मदर बोल रहा है कि है ना, फादर उनका कौन है हम देखेंगे, मदर की और ये चाइल्ड की है, उनमें से कौन फादर है आप देख सकते हो, ठीक है। अच्छा, जो चाइल्ड की जीनोटाइप और मदर फादर की जीनोटाइप से ये होमोलोगस रहना चाहिए, जरूरी है, क्योंकि आधा क्रोमोजोम कोई भी बंदा का फादर से आना चाहिए, मदर से आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि उनकी मदर की ये है तो यहीं पे कहीं पे नहीं है, ठीक है ना, यहाँ पे उनका एक है, ये मदर से ये उनकी मैच हो रहा है, ठीक है। अच्छा, ये मदर से उनके मैच हो रहा है, ये उनकी मैच हो रहा है, ये मैच हो रहा है। तो ये वाला जो हिस्सा देखेंगे ये किसके साथ मैच हो रहा है, ये वाला सेकंड वाला हिस्सा को यदि बात करेंगे, ये इसके साथ मैच हो रहा है, इसके साथ ये मैच हो रहा है, पर्सन वन से मैच हो रहा है एंड टू से मैच हो रहा है ये वाला हिस्सा, ठीक है। अच्छा, इस वाला हिस्सा इस पर्सन से सिर्फ और सिर्फ मैच हो रहा है, ठीक है। अच्छा, और इस पर्सन से मैच हो रहा है और कहीं पर्सन से मैच नहीं हो रहा है, ठीक है ना। तो ज़्यादा सिमिलरिटी कौन सी पर्सन के साथ आ रहा है, पर्सन वन के साथ आ रहा है, आप इस खुद देख सकते हो, ठीक है ना। अच्छा, तो क्योंकि ये वाला हिस्सा को हम मार्क क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि देखिए मदर है तो ये दोनों, ठीक है ना, ये उससे पर्सन वन टू से, तो हमको चाइल्ड से इसको साथ मैच करवाना है, ठीक है ना। तो इसलिए पर्सन वन जो है वो फादर है, तो ज़्यादा मैच मैचिंग जो है पर्सन वन के साथ हो रहा है और कहीं पे नहीं हो रहा है। यहाँ पे टू पे हुआ था लेकिन सिर्फ टू पे साथ ओनली वन मैच हो रहा है और ज़्यादा मैच नहीं हो रहा है, ठीक है। अच्छा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ से पर्सन वन जो होता है उनकी फादर होता है, हम कंफर्म हो जाएंगे, ठीक है। I hope आपको dna fingerprinting अच्छे से समझ में आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपकी दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए।